आज हमारे साथ में हैं उत्र प्रदेश के कानून मंत्री बजेश पाठक जी और इनको भाजबा की कैंट सीट जो की होट सीट कही गई है उनका वहां का प्रत्याशी बनाए गया है आयोनी से बात करते हैं कि वहां का विकास ये किस प्रकार करेंगे अपने शेत्र का अपने लोगों के बीच में जाके किस प्रकार ये किन मुद्दों को लेकर जाएंगे और वहां के लोगों का विश्वास किस तरह से जी देंगे बनाएगे तो यह तो थे हमारे साथ में कानून मंतरी बिजेश पाठग जी जिन्होंने बताया कि भाजपा ने जिस प्रकार से अभी तक विकास किया है और आगे भी भाजपा की जो नीतिया है उनको लेकर ये आगे बढ़ेंगे और अपने शेत्र का उसी प्रकार से विकास क कर दो